रहितेर स्टुड्रेंट्स चलिए स्टार्ट करते हम लोग क्लास 10 के लिए सबजेक्ट क्रम्यूतिक्स को पढ़धना जैसा कि जानते हैं हम लोग क्लास 10 में एन्सी ऑस्टीử बूक्स से मैळशमेटिक्स को पढ़ रहे हैं छे दर्फल और आयपतन केid exercise 13.3 13.3 के questions को discuss कर रहे हैं तो पिछले class में हम लोगों ने question number 3 तक के discuss किया था चलिए आगे की questions देखते हैं question number 4 सबसे पहले हम लोग questions देखेंगे questions क्या बोला जा रहा है बोला जा रहा है ब्यास 13 मिटर और एक 3 मिटर स्वरी तीन मिटर का एक कुमा है ठेक है आपको हम दिखाना चाहते हैं कैसे बनाएंगे चलिए बोला क्या यहां ब्यास तीन मिटर का एक कुमा 14 मिटर की गहराई तक खोदा जाता है देखिए अब बोला क्या गया कि एक कुमा खोदा जाता है अब इस कुमे के बारे में बोला क्या गया कि इसका जो कुमा कैसा होगा भई तो बेलनाकार होगा बिल्कुल करेक्ट यह कुमा है और कुमा बिल्कुल गोलाकार होगा यह हमें पता है एक कुमा है और इस कुमा का हमक को टूटल यहां से यहां तक 3 मीटर यानि कि कुमा का व्यास हमको दिया है 3 मिटर तो इसका त्रीजिया पता है ना यहां से लेकर यहां तक 3 बटा 2 होगा मीटर अधा हो जाएगा कुमा 14 मिटर की गहराई तक खोधा जाता है यहां कि कुमा का जो गहराई है वो कितना है टोटल 14 मीटर यहां से लेकर यहां तक ठीक है अच्छा फिर क्या बोला जा रहा है इससे मिटी निकाल कर निकली हुई मिटी को कुमे के चारो तरफ चार मिटर चोड़ी बृतकार वले बनाते हुए समान रूप से फैला जाता है अक्सर हम लोग क्या करते हैं गड़ा अगर खुदते हैं तो जो गड़ा खुलेंगे तो गड़ा में से मिटी जो निकलेगा उसी के चारो तरफ हम लोग फैला देते हैं यहां पे भी वही किया ग मिटी फैला दिया गया है चारो तरफ आप देख पा रहे होंगे हम यहां पे बनाने का वही कोशिस कर रहे हैं ताकि आपको साब साब दिख सके यहां से जो मिटी निकला इधर चार तरफ चार मिटर चोड़ा और जो है चारो तरफ से भर दिया गया है ठीक है मिटी तो बु तो व्रितकार वेले बनाते हुए समान रूप से फैला करें तो इस बांध की उचाई बताना यानिकि चारो तरफ एक बांध बनाया गया अब इसी का उचाई निकालना है तो हम इसका उचाई मान लेंगे छोटा एच या फिर बड़ा एच मान लेजे इसका उचाई बड़ा हम इस सबसे पहले आप ये बात कर लेजिए कि जो खूंअध है तो कूंएं का कुमे का ब्यास कुमे का ब्यास कितना था तीन ब्यास थो इसलिए कुमे की त्रि जिया कितना हो जाएगा त्रिया आर अर बराबर 3प 2 मिटर ठीक है त्रीजिया 3प 2 मिटर हो गया अच्छा ये तो कुमे का त्रीजिया हो गया अच्छा बात मान लेता है जो 4 तरह मिटी फैला गया है वो तो और 4 मिटर रोड4 है सब 4 मिटर इधर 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 जो klaar कर रहे है ये टोटल 4 मिटर है बुला जा रहा है कि जितना त्रिजिया होगा ये तो अंदर वला का होगा बाहे त्रिजिया कितना होगा यहां से लेके बाहर तक के त्रिजिया तो उसको हम लोग बाहे त्रिजिया कहेंगे बाहे त्रिजिया को कैपिटल आर से हम सुचित कर रहे हैं बाहरी उचाई का उचाई है व इंचाई है यहमनु चे मान दिया है 14 मेंटर तो जो उंडर वाला है कुव़़ का उनचाई है तरी जहतां हाँ है आप बताई है कि हमको चारो तरब से मिटी जो फैलाए हैं वो मिटी क्या होगा तो चलि हम यहाँ पर बात कर लेते हैं प्रश्ण से कुवे के जो मिटी का आयतन होगा ध्यान रखिएगा कुवे का मिटी का आयतन बराबर बांध के मिटी का आयतन यानि कि जो बांद बनाया गया चारो तरब से उसका मिटी का आयतन बराबर होगा बांद के मिटी का आयतन अब देखिए कुवे का मिटी का आयतन कैसे निकालेंगे तो कुवा क्या है एक बेलनाकार है तो बेलन का फार्मुला होता है पाई आर स्क्वार एच बराबर अब यहां पर देखिए हम अगर पाई आर स्क्वार एच बड़ा वाला के लिए करते हैं तो अंदर वाला भी सामिल हो जाएगा इसलिए करेंगे कि आप बाहर वाला में से अंदर वाला के आयतन को घटा लेंगे तो कुल मिला कर यहां हम और उचाई तो सब में H ही रखेंगे तो इस तरीके से हम लोग यहां देख पा रहे होंगे कि जो यहां बांध के मिटी का जो आयतन है अब बांध के जो मिटी है उसका आयतन हम लोग कैसे निकाल पाएंगे तो जो चारो तरब से बांध निकाले हैं उसमें हम लोग देख पा रहे होगे कि phi h तो common रहेगा क्योंकि h उंचाई है यानि कि जो बांध कायतन होगा पाаюсь आर अस्कोर होगा ठेक है π ρ completely यानि लेकिन यहाँ पर r square के जगह पर ध्यान रखे हम लोग करेंगे क्या तो बड़ा वला त्रीजिया है यहाँ से यहाँ तक उसमें से छोटा वला त्रीजिया को माने है छोटा र इसलिए r square बड़ा r square में से छोटा r square को घटाएंगे लेकर तो इस तरीके से हम लोग यहां पर देख पा रहे हैं कि हम लोग जो पाई डियर लगाते थे ठीक है तो पाई रस्क्वा के जगह पे बड़ा आर स्कॉर में से छोटा आर इसलिए घटाए गया क्योंकि यहां पर क्या है गड़ा है यहां से हम लोग निकाल के चारो तरफ में मिटी लगाया हुए है इसलिए कैपिटल आर स्कॉर माइनस आर स्कॉर करते हैं अब पाई से पाई तो दोनों तरफ कट ग टोने का मतलब इसको आप स्कॉर्स कालकुलेशन कर लीजेगा और यस का खुद से ही सकत technical अब कर ले जाएगा कि कितना होगा इसका एज का वैलू तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर find out कर लेंगे वैलू question number 4 का हम लोगों का एज का वैलू आ जाएगा चलिए उसके बाद बढ़ते हैं अगले question की दरफ question number 5 dear students तो फिर चलते हैं अगले question number 5 पर कि पाँच नंबर question क्या बोला जा रहा है तो पाँच नंबर जो questions है कुछ इस तरीके से दिखा रहा है ब्यास 12 cm और उचाई 15 cm वाला एक लंब रितिये बेलन के आकार का बरतन आइस क्रीम से भरा है आइस क्रीम जो भरा हुआ है वो किस तरह का बरतन में भरा है बेलन जैसा बरतन में जिसका ब्यास 12 है और उचाई 15 है चलिए एक बेलन बनाते हैं और इस बेलन का बात करें तो इस बेलन का आयतन यानि कि इसमें जो आइस क्रीम भरा पड़ा है इसका ब्यास टोटल यहां से यहां तक 12 मेटर है तो आप समझ रहा है कि त्रीजिया यहां से यहां तक कितना होगा तो बेलन की त्रीजिया आर इस इक्वल टू हो गया 6 सेंटिमेटर ठीक है क्योंकि 12 सेंटिमेटर त्रीजिया था अच्छा इसके उचाई का बात कर रहे हैं बेलन के उचाई को H से डिनोट्स कर रहा हैं, उचाई हम लोगों को 15 cm दिया है, ये बेलन की उचाई रहा, बेलन की उचाई 15 cm, फिर जड़ा बात कर लेते हैं, तो एक लंब रित्य बेलन क्या कार का बरतन आइस क्रीम से भरा पड़ा है, इस आइस क्रीम की उचाई को 12 cm और 16 6 cm वाले संकु से भरा जाना है जिसके उपर सिरा अर्द गोलाकार होगा अब सुनिए बोला जा रहा है कि इसमें जो जितना आइसक्रीम है उसको उसी आइसक्रीम को भर रहे हैं हम लोग कहां पर भर रहे हैं वो सुनिए एक तरह का संकु के आकार का बरतन है जिस बरतन के उप और एक और दो गोला कार जैसा है ऐसा एक बरतन है और इस बरतन का बात किया जाए तो इस संकु का बोला जाए के उचाई 12 संटीमेटर है यानि कि ये वाला जो उचाई है संकु का इसको हम संकु की उचाई यानिकी 12 cm ठीक है और इसका जो ब्यास है यहां से यहां तक 6 है तो इसका त्रीजिया कितना होगा त्रीजिया 3 cm होगा ठीक है तो ऐसा ऐसा संकु में न हम लोग आईस्क्रीम को क्या कर रहे हैं भर रहे हैं और इस आईस्क्रीम को भर रहे हैं जिसके त्रीजिया कितनी है 3 cm औ आर्द गुलाकार और इसके उपर से एक अर्द गुलाकार भी लगाया हुआ है, संक्वाकार के उपर, तो बोल रहा है उन संक्व की संक्या ग्याद किजिए जो इस आइसक्री में से भरे जा सकते हैं, यानि कि हमको संकु का संख्या पूछा जा रहा है question में आप बताइए कि जो संकु का ऐसा संकु है जिसके उपरी अर्ध गोलाकार है तो ऐसा ऐसा कितना संकु होगा यानि कि सबसे पहले बेलन के लिए तो हमको clear दिया है बेलन के लिए बेलन के लिए त्रिजिया कितना होगा 6 cm बेलन के लिए उचाई कितना होगा 15 cm संकू का बात कर लेता है कि संकू के लिए क्या होगा तो संकू के लिए हम लोगों का उचाई दिया है 12 cm संकू के लिए त्रिजिया दिया है 3 cm और फिर उसी के ऊपर अर्ध गोला लगाया हुआ है तो अर्ध गोला के लिए अगर बात करें तो त्रीजिया दिया है कितना तो अर्ध गोलाकार भी तुत्रिजिया तिन सेंटिमेटर ही होगा क्योंकि जितना संकु होगा उसी के उपर ने गोला रखा हुआ है अर्ध गोला रखा हुआ है चलिए अब प्रश्न से बात कर लेते हैं प्रश्न से भूला गया कि जितना बेलन में आइसक्रीम है यान पर मान लिजे कि माना की संकु की संख्या बराबर X यानि कि संकु कितना गो है X गो है तो X गुन है इसमें कौन-कौन सा जोड़ेंगे तो संकु का आयतन संकु का आयतन पलस अर्द गोले का आयतन ब्रैकेट में बन अब हम ऐसा क्यों कह रहे हैं क्योंकि इसमें संकु जो बना हुआ है अकेले सिर्फ संकु से नहीं बना है ये अर्द गोला उस संकु को मिला करके संकु की संक्या हम आने है तो बोल रहा है कि जितना आईस क्रीम बेलन में आएगा उतना ही आईस क्रीम कई वो संकु में भरा जाएगा तो संकू के संख्या हम x मान लिए हैं x गुने संकू का आयतन प्लस अर्ध गोले का आयतन अच्छा बेलन के आइस क्रीम का आयतन बेलन का आयतन होगा πाई आर स्क्वार एच बराबर x गुना संकू का आयतन 1 बाई 3 पाई आर स्क्वार एच प्लस और दो गोले का आयतन टू बाई थ्री पाई आर क्यूँँग तो कुछ इस तरीके से हम लोगों को आयतन निकलेगा अब यहाँ पे ध्यान रहे आप देख पा रहोंगे कि यहाँ पे हम लोग जो आर है त्रिजिया है यहाँ आर आर कौमन नहीं ले सकते हैं जिसे मान लिया यहाँ पाई आर स्क्वाइर तो आर के जगा पे कितना तो बेलन के लिए त्रिजिया कितना है छे तो छे का स्क्वाइर गुने बेलन का उचाई क्योंकि बेलन का उचाई यहाँ एच लिया है बेलन का उचाई है पंदरा इस इक्वल टू, एक्स का तो एक्स छोड़ देंगे, अब यहां से देखिए, क्या common हो सकता है, तो πाई तो common होगा ही होगा, r common नहीं लेंगे, क्योंकि एक और जो है संकू का त्रिजिया है, और अर्ध गोला का त्रिजिया है, तो दोनों अलग-अलग हो सकता है, इसलिए हम लोग यहां पर, पाई का वेलू, common करेंगे, तो पाई जो है common कर लेंगे, तो यहां क्या होगा, one by three, one by three, और r square, h, plus, two by three, पाई तो common हो गया ना आगे यहां से पाई आगे common हो गया तो यहां r square h बच रहा है यहां से पाई common कर लिए तो यहां r q बच रहा है इस तरीके से पाई और पाई क्या है cancel हो गया और यहां 6 का square कितना होता है 36 तो 36 गुने 5 बराबर के 36 गुने 5 जितना आएगा कर लिजेगा x का x भैलू और bracket में 1 by 3 r square तो r किस के लिए तो संकू के लिए तो संकू का 3 जया कितना है 3 तो 3 का square करना है यहां पे तो 3 का square direct यहां लिख देते हैं 9 यहां पे r के जगह पे 3 रख दिया और 3 का square करना था तो 9 और संकू का उंचाई कितना है तो संकू का उंचाई 12 तो into न कर देता है 12 ठीक है और फिर प्लस करना है 2 by 3 तो 2 by 3 और फिर r का q तो r का मतलब कुँची 3 जया किसका अर्द गोले का तो अर्द गोले का भी 3 जया तो 3 ही होगा लेकिन यहां 3 के power 3 करना है तो इसका value कितना होगा 27 और 3 से कितना बार में कटेगा 27 यह 9 बार में कटेगा और यहां से 3 जो है 12 से कितना बार में कटेगा 4 बार में कटेगा तो यह 9 चव का 36 और 9 दूनी का 18 36 और 18 को जूड लिजेगा तो 36 और 18 मिलकर कितना हो जाएगा 54 और इस 54 से डिभाइड कर दिजेगा 36 गुना 5 जितना आएगा भागा 54 और जितना बार में कटेगा वो हो जाएगा X का वैलू तो इस तरीके से question number 5 कभी हम लोग discuss कर लिए चलिए आगे बढ़ते हैं question number 6 को discuss करने क्या बोल रहा है question तो छटा number questions आप देख पा रहे होंगे कि बोल रहा है कि भीमा 5.5 cm 10 cm गुना 3.5 cm वाला एक घनाब बनाने के लिए यानि कि एक घनाब है आप चलिए घनाब का यहाँ पर figure देख लिजे तो एक घनाब है दोस्त और इस घनाब के बारे में स्तावाल बोल रहा है कि इसका लंबाई, चोड़ाई, उंचाई ये तीनों का तीनों हम लोगों को given है, दिया हुआ है अब इस लंबाई, चोड़ाई, उंचाई में दिया है जो सबसे पहले गुना गुना करकर दिया रहता है उसमें सबसे पहले L होता है लंबाई कितना होगा, 5.5 ठीक है, L का वेलू 5.5 cm B कितना होगा, तो 10 cm ये वाला होगा हम लोगों को B और उपर वाला उंचाई कितना होगा 3.5 cm यानि कि यहाँ L का वेलू दिया 5.5 cm B का वेलू 10 cm H का वेलू 3.5 cm तो L, B और H 3 का वेलू हम लोगों को यहाँ पर गिवन है अब L, B, H 3 का वेलू जब हम लोगों को यहाँ गिवन है दिया हुआ है तो फिर क्या आगे बोल रहा है बोल रहा है कि 1.7 cm ब्यास और 2 mm मोटाई वाले कितने चांदी की सिक्कों की संख्या पिगलाना पड़ेगा यानि कि एक चांदी का सिक्का तो चांदी का सिक्का देख पा रहोंगे कैसा होता है बिल्कुल बेलनाकार होता है चांदी का सिक्का कैसा होता है बई बेलनाकार होता है आप अगर 5 के सिक्कों को रखेंगे तो ऐसे ही नरत है 5 का सिक्का तो ऐसे ही चांदी का सिक्का है हम लोगों को जिसका ब्यास दिया है 1.75 यानि कि चांदी के सिक्के का ब्यास चांदी के सिक्के का ब्यास दिया है 1.75 cm इसलिए इसका त्रिज्या कितना होगा तो 1.75 में 2 से डिवाइड कर देंगे तो हो जाएगा 0.875 cm यानि कि इस बेलन बेलन चांदी का जो अकरिती है वो बेलन के जैसा है और इसका आर पता चल गया 0.875 cm ठीक है क्योंकि इसको डिवाइड करेंगे तो हम लोगों को कुछ इस तरीके से त्रीजिया मिलेगा तो से डिवाइड करेंगे तो अच्छा फिर क्या बोल रहा है कि और 2 mm मोटाई है मोटाई मतलब ये वाला मोटाई मतलब उचाई यानि कि इसका उचाई दिया है भई 2 mm यानि कि मिलीमेटर अब 2 mm हम लोगों को उचाई है तो अब मिलीमेटर से हम लोगों को कहा जाना होगा सेंटीमेटर तो जब मिलीमेटर से सेंटीमेटर जाते हैं तो पता है न क्या करते हैं हाँ तो पता होना चाहिए कि क्या किया जाता है जब मिलीमेटर से सेंटीमेटर तो आपको पता होना चाहिए 10 से न, डिवाइड करते हैं न, जब 10 से डिवाइड करेंगे, तो 0.2 cm हमें उचाई पता चल जाएगा बोला जा रहा है कि ऐसा कितने सिको की संख्या होगा चांदी के सिको की संख्या पुछा जा रहा है, कितने चांदी के सिको को पिघलाना पड़ेगा तो मान लिजे, माना की चांदी के सिको की संख्या बराबर X क्या मान लिए चांदी के सिको की संख्या X अब प्रश्ण से हम लोग चलेंगे क्या प्रश्ण बुला कि जितना घनाव का आयतन होगा भई जितना घनाव का आयतन होगा उसके इकवल में चांदी के जितना आयतन रहेगा उसकी संख्या X है तो X गुने चांदी के सिक्के की आयतन ठीक है अब गहनाब का आयतन तो L, B, H होता है जानते ही है X गुना चांदी के सिक्का तो चांदी के सिक्का क्या है बेलन का इतना होता है pi r square h l का value भई 5.5 b का value भई 10 h का 3.5 x गुने pi का value कितना रखेंगे 22 बटा साथ r का square 0.875 का square into में इसका उंचाई 0.2 तो कुल मिला कर आपको क्या करना है इधर का गुना कर लेना है जितना आएगा बराबर x गुने इधर का value निकाल देना है जितना आएगा फिर x का value इसमें से divide कर देंगे जो x के तरफ वाला होगा ठीक है इससे फिर divide कर लेंगे तो हम लोगों को चांदी के सिक्कों के संख्या निकल जाएगा मतलब आपको पहले दोनों तरफ calculation कर लेना है और फिर x के जो बगल वाला रहेगा उसको इधर ले जाकर वट्टा में कर रहेंगे divide में क्योंकि x गुना में है तो इधर जाएगा तो भागा हो जाएगा तो इस तरीके से हम लोगों का दोस्त आज question number 6 तक के question discuss हुआ फिर मिलते हैं अगले क्लास में question number 7 से discuss करेंगे तो दोस्त आज के लिए इतना ही धन्यवाद